केंदर सरकार ने पांज सूब्या नियां विदा अंसबा चोना तो पहला कंक दे समर्थन मुल नू लेके एक एहम फैसला लेा है कंक दे MSP एद की 1.500 पई वदा आया गया है मसर छोले जौन ते तेल भी जादा कटो कट समर्थन मुल वी वदा आदता है कटो काट समर्थन मुल 1.500 पई वदा आया जानतों बाद एद की कंक 2.500 पई प्रती कौंटल विकेगी ते एक वड़ी गल्थ होनों एवी दास दने आ के 2014 दे विच मोदी सरकार सत्ता विचाई सी ते ओदों तो बाद होन तक कंक दे विच मस्पी दा इस सब तो वड़ा वादा है इस से करके किसान हर वारी वादे नो निगूना ही दासते ने तो इस सोच के वेखो के आज तक 1.500 पई वी कौंटल पिछे मोल नहीं वदा आया गया एद की पहली वरी सब तो वादे 1.500 पई ये मोल वदा आया गया है हलांके मसरदी दाल दे MSP 425 पई छोले 105 पई जौंदे पा आविच 115 पई ये ते तेल भीजा ते सरोंदे का टुकाट समर्थन मोलोचे 200 पई प्रती कौंटल दा वादा कीता गया है इस दी जानकारी केंदरी मंत्री अनुराग ठाकुर ने दिती तीसरा निरने जो देश के किसानों से जुड़ा हुआ है वो भी मैं कहूंगा रभी की फसल जो छे फसले है उसका निवन्तम समर्थन मूल्य यानि कि MSP को निर्धारित करने का निरने किया गया ये फैक्टर आप सबको पता है CACP के द्वारा जो अन्शंशा की जाती उसके अधार पर ही होता है और इसके जो हमारे कमिट्मेंट थी कि डेड़ गुना हम किसानों की आए करेंगे उसके प्रति मोधी सरकार पुरी तरह से प्रतिबद है और अगर ये छे फ़सलों का एके करके मैं आपको बताओं तो पिछले वर्ष की तुल्ला में ये MSP जादा है और तिलहन और सरसों में जो MSP है उसको 200 रपे प्रतिक्वेंटल की वृद्धी की गई है मसूर के लिए 425 रपे की प्रतिक्वेंटल वृद्धी की गई है गेहों के लिए 150 रपे प्रतिक्वेंटल की वृद्धी की गई है और बारले के लिए 115 रपे प्रतिक्वेंटल वृद्धी की है चने के लिए 105 रपे प्रतिक्वेंटल वृद्धी की है और सैफलार के लिए भी 150 रवे प्रतिकोंटल वृद्धी की है हाला के लंगे 6 मीन दोरान कंक दी मांग भी लगातार वद रही है ते न 6 मीन देविच करीब 12% पावी मार्केट देविच वदया है ते मार्केट चे प्रतिकोंटल कंक दा पावी 2500 रुपई नू भी पार कर गया है पर 275 रुपई प्रतिकोंटल तो हेठा ता कोई भी खरीद नहीं सकदा एक कटोकाट समर्थन मुल है उस तो वद किन्ना मर्जी रेट लग जावे ते आपनु सारे नू पता है के जदो मांग वद्धी है किसे चीज दी ता रेट भी वद्धा है पंजाब दे खेती वड़ी मंतरी गुर्मीत सिंग खुडिया ने केंदर दी नियत नू किसान मारू दास्तियां फसलां दे अलान ने पानू रद कर दता है उनना क्या के किसानानू पिशले समेच कुदर्ती मारा चलनिया पंजाने खेती लागतां कई गुणा वाद गईयाने तेना लागतां देले हां आजनाल कंक दी फसल देपा आवेच केंदर ने वद्धा नहीं किता ये वद्धा होर होना चाहिदा सी ते पिशले नौ वर्यां दीजे गालकार लईये जदो तो बीजेपी दी सरकार है ता कंक देपा आज कुल 845 पईये प्रती कुंटल दा ही वादा कीता गया यानिके एक दहाक के देवेच 845 पईये एक साल देवेच सौर पईये वी निबन दे एस साब दे नालता कंक दे पाविचा लान्या वादा निगूना ही जापदा है इस से करके किसाना ने वी इसनू रद कर देता है किसान मजदूर संगर्ष कमेटी दे सूबा जनरल सकतर सर्वन सिंग पंदेर ने के हैं कि फसला दे पादे वेच खास करके कंक दे MSP दे वेच डॉक्टर स्वामी नाथन कमिशन दी रिपोर्ट दे मताबिक वादा कीता जाना चाहिंद है जड़ा आज केंदर दी मोधी सरकार दे मंत्री मंदल ने जड़े कंक दे रेट वेटे डेड़ सोर पर या वादा कीता गया पामे लक्षनानू ते आनवेचरा क्या वादा कीता गया पर यह बहुत नगूनावा बहुत थोड़ावा असी तोनू जाद कराईए देखो तुसी ए जाके जड़े खेती देविच बीज्यां दे रेट वदे या दवाईयां दे खाद्दा दे डीजल दे लेबर दे ओ बहुत जादा वदे ने ओधे मकाबले साड़े रेट न परदान मंत्री जी नूँ ना दा कीता वादा जाद करवना चावने भी डक्टर स्वामी नाथन कमीशन दी रिपोर्ट दे उनसार जड़ा कणक दे रेट वेच वादा कीता जबे कुछ हाड़ी दियां होर फसलां दा वादा भी होया और वो दा किसे नूँ को फैदा नहीं है क्योंकि ओ फसलां मंडी भेच खरीदियां ही नहीं जांती हैं इस करके वादा राद करदे हैं ते वादा जड़ावा ओ जड़ावा डक्टर स्वामी नाथन कमीशन दी रिपोर्ट दे उनसार करन दी मांग करदे हैं तान वाद एस तो इलावा केंदर सरकार ने एस साल ख आसमती चोड़ां दी बरामत दी इजाज़त वी दे दती हैं दवाली तो पहला केंदर सरकार ने देश दे सवा करोड मुलाजवा नो एक खुश खबरी दती हैं चार फीस दी डिये वदा दता हैं वादे तो बाद हुन डिये 46 फीस दी हो चुक्या है कैबनेट दे फैसलें दी जानकारी देंदिया केंदरी मांतरी अनुराग ठाकों ने दस्या कि डिये वदन नाल केंदर सरकार दे अड़तारी लख स्तार्ट हजार मुलाजवा अते स्तार्ट लख पचान्वे हजार पैंशनरा नो लाब मिलेगा ते डिये पहली जलाई 2003 तो लागू होवेगा एस साल मार्च ती स्तंबर दे विच वी चार फीस्ती डिये दिता गया सी सुकेंदर सरकार दे मुलाजवा नु नवंबच मिलनवाली तनखा वाद के मिलूगी जलाई तो अक्तूबर मी ने दा एरियर वी मिलेगा इस दिनाली सरकार ने दवाली तो पहला रेलवे विपाक दे 11 लग 7,349 गजटेड मुलाजवा नु ठतर दिना दी तनखा दी बराबर बोनस देन दा एलान कीता है इसते 1,990 क्रोडर पर ये खार छोण गे बोनस 2010-11 तो दिता जा रहे है सरकार दे स्वैसले नाल गैग मैन लोगो पाइलट ट्रेन मैनेजर स्टेशन मास्टर मैं भी एक ऐसा निरने जो हमारे केंदर के करमचारी और पैंशनर्स के हित में लिया गया है कि केंदर सरकारी के करमचारीों का दे डेरनेंस अलाउंस और पैंशनर्स का दे डेरनेंस रिलीफ में 1 जुलाई 2023 से 4% की वरिद्धी करने का निरने किया गया है इससे कुल मिलाकर देश फर में करोडो सरकारी करमचारी जो केंदर सरकार के और पैंशनर्स उनको लाब मिलेगा ये वृद्धी अब कुल मिलाकर देखा जाए तो 42% से बढ़ा करे 46% हो जाएगी जब 4% बढ़ातरी हुई दूसरा निरने रेलवे विभाग के नौन गैजटिट रेल करमियों के हिट में हैं और जैसा कि दिशारा नजदी कारा 24 अक्टूबर को और तेहारों का सीजन तो 11,7,340 नौन गैजटिट एम्पलाइस रेलवे के इनके लिए 78 दिन का बोनस तैय किया गया है इनके 78 दिन की जो उनकी सेलरी है उसके बराबर उनको बोनस देने का तैय हुआ इसके उपर लगबग 1,979 क्रोड पे खर्च होंगे ये प्रोड़क्टिविटी लिंक बोनस पिछले कई वर्शों से 2010-11 से रेल विभाग अपने करमचारियों को देता है और इस पार भी इसक जुक्य त्युहार के समय उनको मिलता है